Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं फिर हाजिर हो गई हूँ आपके लिए बहुत सारी यूज़फुल kitchen tips लेकर। आज की हमारी टिप्स बहुत ज़्यादा खास होने वाली हैं, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। कोई ना कोई टिप तो आपको 110% ज़रूर पसंद आएगी। तो यहाँ पर जो मेरी फर्स्ट टिप है वो है अदरक को लेकर। अदरक जब भी हम मार्केट से लेकर आते हैं ना, तो उसको अगर एक दो दिन के लिए ऐसे ही छोड़ दें फ्रिज में नॉर्मली तरीके से रखकर, तो देखिए इस तरीके से हमारा जो अदरक है ना वो बिल्कुल काला पड़ने लगता है और ख़राब होने लगता है। लेकिन मैं जैसे रखती हूँ वैसे आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस अदरक को करीबन 20 दिन हो गए हैं और बिल्कुल इसी तरीके से ये अदरक रखा हुआ है। तो कैसे रखना है इसको, चलिए उसके लिए वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। ऐसा कोई घर नहीं है जिसमें अदरक का इस्तेमाल ना होता हो। और चाय जो होती है ना वो बिना अदरक के इन दिनों में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। और स्पेशली बारिश के टाइम में जब गले में खराश वगैरह होती है तो हर घर में अदरक लाया जाता है, लेकिन इसे स्टोर करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो आपको क्या करना है स्टोर करते टाइम छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है, जिससे कि आप जब अदरक को स्टोर करेंगे ना तो बहुत ईजिली आपका अदरक ख़राब नहीं होगा और बहुत टाइम तक आप इसे सेफ़ रख पाएंगे, क्योंकि अदरक बहुत ज़्यादा महंगा आता है, साथ ही साथ हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। तो उसके लिए आप कोई भी कांच का बर्तन ले लीजिए, चाहे फिर वो जग हो या कंटेनर हो। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा सा कंटेनर लिया है जिसमें कि ढाई सौ ग्राम अदरक ईजिली आ जाता है। तो इस तरीके से मेरे दो कंटेनर हैं, मैं आधा किलो अदरक एक साथ मंगा लेती हूँ और उसे स्टोर करके इस तरीके से यूज़ करती रहती हूँ। और उसके बाद आप उसमें नॉर्मल ठंडा पानी डाल दीजिए, ना तो आपको गुनगुना लेना है ना ही फ्रिज का लेना है। और ढक्कन लगाकर आप इसे अपने फ्रीज़र में मत रखिएगा, फ्रिज में रखिएगा। जी हाँ, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आपको ये जो कंटेनर है इसे फ्रिज में रखना है, फ्रिज में रखने की, फ्रीज़र में रखने की गलती बिल्कुल मत कीजिएगा, जिससे कि आपका जो अदरक है ना बहुत लंबे समय तक सेफ रहेगा और आपका अदरक बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। जब भी आपको इस्तेमाल करना हो आप इसमें से निकालिए और उसका इस्तेमाल कीजिए। तो I hope छोटी सी टिप है, आपको ये भी ज़रूर पसंद आई होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है मेरी लहसुन छीलने को लेकर। जब हमें ज़्यादा लहसुन छीलना होता है तो उसके लिए तो हम लोग कुछ ना कुछ tips and tricks लगा लेते हैं। कभी उसे भाप से गर्म कर लिया, तो कभी कुकर में डाल दिया, कभी कुछ कर दिया, कभी कुछ कर दिया। लेकिन जब हमें बहुत थोड़ा सा अदरक छीलना होता है तो नॉर्मली इसी तरीके से नाखून से छीलते हैं। तो जब भी आपको थोड़ा सा अदरक भी छीलना हो ना तो आपको नाखून टच करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि किसी किसी की स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। तो उसके लिए देखिए मैं आपके साथ बहुत गज़ब की टिप लेकर आई हूँ। बस आपको अदरक जो भी आपका लहसुन है उसको बीच से इस तरह से कट कीजिए और दोनों तरह साइड से खोलकर आप ईजिली पूरी जो कली है ना वो इसको एक, एक बार में निकाल पाएंगे। ना तो आपको नाखून टच करना पड़ेगा, ना ही आपको कहीं पर लहसुन को बार बार छीलना पड़ेगा। मतलब इससे ना आपका बिल्कुल भी टाइम और पैसा वेस्ट नहीं होने वाला है, क्योंकि जब भी आपको थोड़ा लहसुन छीलना हो या ज़्यादा लहसुन छीलना हो, ये बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग वाला काम लगता है। लेकिन इस टिप के थ्रू ना ना तो टाइम लगने वाला है, ना ही आपको नाखूनों में दर्द होने वाला है, ना ही जलन होने वाली है। और जितना भी आपको लहसुन की रिक्वायरमेंट हो उतना लहसुन आप बहुत ईजिली छील सकते हैं। तो देख सकते हैं आप कितनी फटाफट से हमारा जो लहसुन है वो छिल रहा है। तो ये छोटी सी टिप है लेकिन बहुत काम की है। I hope आपको ये भी टिप ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा और मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि आपको मेरी कौन सी टिप सबसे ज़्यादा अच्छी लगी है।
तो नेक्स्ट टिप है मेरी इस तरह ग्रॉसरी को लेकर। जब भी हम लोग ग्रॉसरी वगैरह लेकर आते हैं तो कंटेनर्स में पलटने के बाद ना थोड़ी बहुत ग्रॉसरी हमारी बच जाती है। फिर हम क्या करते हैं, उसे किसी भी बास्केट में उठाकर और कबर्ड में रख देते हैं। तो इससे क्या होता है, बरसात के मौसम में ये चीज़ें बहुत जल्दी ख़राब होने लगती हैं। तो आप एक छोटा सा काम कर सकते हैं, कोई भी एक मीडियम साइज़ का कंटेनर ले लीजिए जिसमें कि लगता है आपको ये पूरी ग्रॉसरी आ सकती है, और उसमें थोड़े से कड़ी पत्ता नीचे डालकर रख दीजिए। सिंपल मत रखिएगा, क्योंकि पहले तो इसको सुखा लीजिएगा अच्छे से, क्योंकि मानसून के टाइम पर ना ग्रॉसरी को सेफ रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल वाला काम लगता है। तो अब हर चीज़ हम फ्रिज में भी नहीं रख सकते, फ्रिज में भी एक लिमिट होती है किसी चीज़ को रखने की। तो इस टाइम पर आप इस तरह के कंटेनर में थोड़े से तेज़ पत्ते डालकर और जो भी आपकी छोटी मोटी ग्रॉसरी का सामान बचा है उसे आप एक कंटेनर में भर के रख दीजिए, जिससे कि ये भी ख़राब नहीं होगी और देखने में भी काफ़ी अच्छी लगेगी। तो ये छोटी सी टिप है, ये भी I hope आपको ज़रूर पसंद आएगी। नेक्स्ट टिप है मेरी इस तरह के जो ग्रॉसरी बैग्स होते हैं ना उनको लेकर। जो स्वीट्स वगैरह के बैग होते हैं ना वो किसी काम के नहीं होते, मतलब क्योंकि ना तो उनकी लेंथ होती है और ना ही मतलब एकदम चौड़े चौड़े से होते हैं जिसका हम कुछ भी यूज़ नहीं कर पाते हैं। तो इनको ही, इनको भी क्यों फेंकना, इनका भी हम एक अच्छा सा यूज़ कर लेते हैं। तो उसके लिए आपको बस इस ग्रॉसरी बैग को ना अच्छे से बेल्ट से बेल्ट मिलाकर इस तरीके से फोल्ड कर लेना है, जैसे मैं कर रही हूँ। आप देखिएगा कि मैं इसको किस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ और क्यों फोल्ड कर रही हूँ, वो भी बहुत कमाल की चीज़ है। तो यहाँ पर जो हमने एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पार्ट फोल्ड किया था ना, उसी एक्स्ट्रा पार्ट को हमें कैंची से लेकर कट कर देना है। जी हाँ, कट करने के बाद इससे हम बहुत प्यारा सा एक ऑर्गेनाइज़र बनाएंगे, जो कि आप उसे मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं। किस किस के लिए यूज़ कर सकते हैं और कैसे कैसे कर सकते हैं, उसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। और बहुत सिंपल ट्रिक है, अगर आपको सिलाई मशीन नहीं है आपके घर में तो भी आप इसे बना सकते हैं, या फिर आपको सिलाई वगैरह नहीं आती है तो भी आप इसे बना सकते हैं। क्योंकि नॉर्मली हमारे घर में कुछ हो ना हो, सुई धागे तो सबके घर में होते हैं, और सुई धागे नहीं है तो आप ग्लू गन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, फेविक्विक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब किसी का भी कर सकते हैं। तो ग्लू गन मतलब फेविक्विक तो मुझे लगता है कि महंगी पड़ेगी अगर इसमें आप लगाओगे तो, या तो आप इसमें सुई धागे से टाँके लगा लीजिए या फिर ग्लू गन है तो वो बेस्ट है। और उसके बाद देखिए इस तरीके से एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पार्ट जो है ना उनको अंदर की तरफ फोल्ड करके मैं इसमें निशान लगा रही हूँ, जिससे कि ये एक बढ़िया तरीके से हम इसका ऑर्गेनाइज़र बना पाएँ। अगर आप इसे बिना कट करे बनाते ना तो थोड़ा मोटा हो जाता है, जिससे अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं तो अपने पर्स में रखने में थोड़ा सा अनकंफर्टेबल रहते हैं, क्योंकि हम इसे इस तरीके से बना रहे हैं जैसे हम इसे घर में भी यूज़ कर लें और बाहर भी यूज़ कर लें। तो अगर आप चाहें तो इसे उल्टा कर सकते हैं, मैंने उल्टा नहीं किया क्योंकि प्रिंट ना उल्टा करने पर भी छिपता नहीं है, थोड़ा बहुत तो दिखाई देता है। तो इसको मैंने सीधा का सीधा ही रखा है। उसके बाद ग्लू गन की मदद से मैं इसे इस तरीके से चिपका दूंगी तीनों साइड से, इस तरीके से। इससे बहुत ईजिली और बहुत प्यारा सा एक ऑर्गेनाइज़र बनकर तैयार हो जाएगा। और इस तरह के ग्रॉसरी बैग ना हम लोग बेकार समझकर फेंक देते हैं, लेकिन ये बहुत काम के होते हैं। तो देखिए ये ऑलमोस्ट हमारा बन चुका है। जो बॉटम वाला पार्ट है ना उसे आप अच्छे से मतलब चिपका दीजिएगा कि बिल्कुल भी खुल ना जाए।
तो देखिए ये हमारा बन के तैयार हो गया। अगर आप चाहें तो इसे थोड़ा बहुत डेकोरेट कर सकते हैं और इसका यूज़ मैं क्या करने वाली हूँ, चलिए उसके लिए चलते हैं फटाफट से रूम में। तो जैसे क्या होता है, जब भी हम कहीं बाहर जा रहे हैं या फिर नॉर्मली घर में भी हमारे कई बार ऐसे स्विच बोर्ड्स होते हैं जहाँ पर कुछ भी रखने के लिए नहीं होता है और हमें अपना फ़ोन चार्ज करना होता है। तो अगर हम इसे इसके ऊपर रख दें तो हमारा फ़ोन गिर जाएगा और टूट जाएगा। तो उस टाइम पर इस ग्रॉसरी बैग का यूज़ बेस्ट है। तो देखिए मैंने इसमें एक फ्लावर लगा लिया था जिससे इसका लुक भी बहुत प्यारा लग रहा है। अगर हम इसे कहीं बाहर भी लेकर जाएंगे और इसे इस तरीके से फ़ोन अपना चार्ज करने के लिए लगाएंगे, क्योंकि कई बार क्या होता है हम ट्रेन वगैरह में जा रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, तो अपने हाथ में आप इसे पकड़िए जो हमारा बैग है और उसमें आप अपना फ़ोन रख दीजिए चार्जिंग पे लगा कर, तो जिससे आपका फ़ोन भी सेफ़ रहेगा। या फिर आप कहीं होटल वगैरह में रुके हैं तो उस टाइम पर आपको लग रहा है हमें अपना फ़ोन चार्ज करना है, वहाँ पर चार्जर के लगाने का तो स्विच है लेकिन फ़ोन को रखने का नहीं है, तो उस टाइम पर आप इसका ये यूज़ बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो ये छोटा सा जुगाड़ है लेकिन बहुत काम का है। I hope आपको ये भी ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प मिल सके। साथ ही साथ मुझे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आप मेरी वीडियो किस गांव या किस शहर से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thanks कर सकूं। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो मेरी जो नेक्स्ट स्टेप है वो है इस तरह के जो हमारे पतले पतले दुपट्टे हों या फिर इस तरह की जो साड़ियाँ हों, इस तरह की साड़ियाँ हों या दुपट्टे हों, पहनना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन ये बिना सेफ्टी पिन के ना बिल्कुल भी नहीं रुकते हैं। और इनमें अगर हम सेफ्टी पिन लगाते हैं तो ज़रा सी देर में ये पीछे की तरफ जाकर सेफ्टी पिन जो है फंस जाती है, जिससे हमारे ये जो कपड़े हैं ना ये नए के नए बिल्कुल फट जाते हैं और ख़राब हो जाते हैं। तो आपको मैं एक बहुत सिंपल सी ट्रिक शेयर करूंगी जिससे कि आपके साथ ये प्रॉब्लम अगर होती है तो नहीं होगी। वैसे तो ये सबके साथ होती है, ऐसा कोई नहीं है जिसके साथ ये प्रॉब्लम ना होती है। तो आपको उस टाइम पर क्या करना है, आपको कोई भी इस तरह का जो कार्डबोर्ड बॉक्स होते हैं ना वो ले लीजिए। अब आप बोलेंगे कार्डबोर्ड बॉक्स को थोड़ी ना इसमें लगाना है, बिल्कुल नहीं लगाना, इसका छोटा सा पार्ट कट कीजिए और उसको आप इस सेफ्टी पिन में अच्छे से फंसा लीजिए। उसके बाद जब आप सेफ्टी पिन को इस दुपट्टे में या साड़ी में किसी भी चीज़ में लगाएंगे ना तो आपको तो पता भी नहीं चलेगा कि आपने कुछ लगाया है, क्योंकि एक बहुत पतली सी लेयर हो जाती है इस कागज़ की और हमारा जो साड़ी या दुपट्टा है वो भी इसके अंदर फंसेगा नहीं। तो ये छोटी सी टिप है, I hope आपको ज़रूर पसंद आएगी, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा जिससे कि आपका कपड़ा बिल्कुल भी नहीं फटेगा। तो चलिए ऐसी अमेजिंग टिप्स और tricks के साथ मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।